आज सुनिए व्रदला सिनाजी की लिखी हुई कहानी शीशा फुआ व्रदला सिनाजी एक सुविख्यात लेखी का होने के साथ साथ राजनीती में भी धखर रखती थी वे गोवा की पूरे राजपाल भी रह चुकी हैं तथा जब वे जीवी थी तो राज़ीत में पूरी तरह से सक्रिय थी प्रस्तुत है उनकी लिखी कहानी शीशाप हुआ राधा के सिर से उसके पती का हाथ उख जाने की संसनी खेच खबर उस गाओं के एक एक घर में पहुँच कर पूरे परवेश को एक बार फिर गम में डुबो गई जिसने जहां सुना वहीं से राधा के घर की और भाग चला उसके घर आंगन दर्वाजे पर इस्तिरी पुरुष बच्चों की भीड जम गई राधा के दर्वाजे से लेकर आंगन तक सब के सब निशब्द किल करते वे मूर सांतोना के शब्द जैसे रीत कहे हूँ राधा के हिर्दे विदारक करंदन को दिगरित कर रही थी उसकी माँ महलाई भी उसके सुर में सुर मिलाती हुई तब ही दर्वाजे के उसे भागता आकर एक लड़का भीड में एक संदेश उड़ा गया शीशा फुआ आई है और उस नाम को सुनते ही सबके सबस्वर जहां थे वही धम गए जैसे शीशा फुआ के आगे रोना एक गुनाह हो सबकी सब महलाईं वा बच्चे फुआ को देखने दर्वाजी के उर्खे सकने लगे भीड को चीरती एक सक्त आवाज मुजी कहां है रदिया कहां है उसकी मा राधा और उसकी मा को ढूरती शीशा फुआ वहाँ पहुची दोनों आउंदे मुँ पड़ी थी फुआ की आवाज फिर गुची अंदेरे में क्यों पड़ी है फुआ दोनों को खींच का बाहर ले आई हात मुँ धुलाया थमे हुए वक्त में गत्याने लगी शीशा फुआ का व्यक्ति थी कुछ ऐसा था उन्हें रुकना ठकना पसंद नहीं था शीशे की तरह साफ पारदर जी गाउं के लोगों पर किसी भी प्रकार की आई विपत्ते के समय शीशा फुआ आधमक ती और फिर किसी प्रकार की शाब्दिक सांतोना धहरे की आवशक्ता न रहती वे स्वैम धहरे की जीती जागती मूरती थी रादा ने भी एक बार उस शीशे में अपना चेहरा देखा और मुँ बंद कर लिया अंदर से एक अधर्श शक्त ने उसे गतिमान होने के लिए मजबूर कर दिया शीशा फुआ के गर्वीले परिचे से उस गाओं का बच्चा बच्चा वाकिफ है मैं नौ भाईयों की बहन हूँ नौ भाईयों की निश्चे ही लोग कताओं में वर्निट साथ भाईयों के बीच एक बहन के नसीब सभी अपने भाईयों को उचा दर्शाने के एहसाद से भरा हुआ उनका पुर्णा वरत परिचे फुआ के पिताजी के दो लड़के दो लड़कियां उनके अन्य तीन भाईयों के लड़के ही लड़के नौ भाईयों के बीच दो बहन शीशा फुआ ने ना जाने क्यों अपनी बहन के अस्तित को कपी स्विकारा ही नहीं बच्पन से ही क्या अपने बड़े भाईयों से लाड़ प्यार प्रात कर छोटों पर उड़ेलती रही, छोटे भाईयों को गोद में उठाए दिन भर मुहले टोले में भागती फिरती, चाचियां भी खुश, बढ़का चाचा मेरे ही हातों खाना लेते थे, छोटका काका को म ही हुक काबर कर देती थी, मजला काका को मेरे साथ खाए बिना स्वाद नहीं मिलता था, अपना बच्पन बखानते हुए भुआ घर के एक-एक सदस्य से स्वयम का उपयोगी संबंद चोड़े बिना रहती, हम छोटी-छोटी बहने, मैं, नारायनी, विधा, शान्ती, उश गीता, उन्हें घेर कर बैट जाती, फुआ अपने भागे की सरहना करते करते, अनायास, लंबी चलांग लगा हमारी निसारता पर उतर आती, मैं तो अकेली थी, अकेली, तुम लोगों की तरह एक दरजन नहीं, एक टिड़ी दल भाईयों के आंगर में उतर आई हो, तभी तो तुम बेहनों का मानदान नहीं होता, उनके भागे की सरहना में फूली बैठी, हम बेहनों को भला अपनी निसारता कैसे कबूल होती, हम सब एक साथ उनको छेड़ बैठती, फुआ अब आपको कौन पूछता है, आपके बाप चाचा का जमाना लद गया, अब तो हमारा मौका है, हमारी पूछ है, आप तो पुरानी पढ़ गई है, फुआ वो पुराने पन से सकते निचरती, वो तमक उठती, कौन पुराना, देखती हो मेरे भाईयों को मेरे बिना चैन नहीं, छोटे बड़े मौके पर सब बुलाते हैं, बढ़का भाईया से लेकर सुमंगल चल चल के पुछवा दू, और फिर तो हम कितना भी ना नुकर करें, दरवज्जा चड़ अपने बढ़का भाईया मतलब मेरे पिताजी से पुछवा कर ही दमने थी, फुआ ने अपने कथन की पुछटी के लिए जाने कितने प्रसंग कंठागर कर रखे थे, हमारी बहुमत की भहस भी उनकी बुलंद आवाज की लाठी से पिटकर रह जाती, फुआ के पर्वोक्ष में काकी सुनाया कर दी थी, बाप चाचाओं एवं नो भाईयों की दुलारी बहन की शादी में सयुक्त परिवारवालों ने एक ना उठा रखी, सामर्त से अधिक ले देकर संपन गर सुन्दर वर खोज कर शादी की, और गाउं जवार में उस एतिहासिक शादी के वर कन्या तथा बाराज से लेकर एक एक घटना की सामाजिक चर्चा पसर कर बासी भी नहीं हुई थी, कि ठीक एक वर्ष बाद बेनीपुर से समवाद लेकर एक नाई आया, कुशल पूछ बच्चा बच्चा तक खटान पैटान दिये पड़ा रहा, शीशा बुआ की खोज खबर लेने जाने की किसी में हिम्मत नहीं, डोली जो ससुराल के लिए उठी तो लोटी भी नहीं थी, गाउं जवार के प्रसिद रामायणी मजले काका ने पाउं पकड़े ससुराल के लि लुखने थमने का नाम न ले, सारे समाज की आखों की अविरल धाराओं को बानने का संदेशा ले आई एक दोली के दरवाजे पर रुखते ही ओंदे पड़े परिवेश में संसनी फैल गे, आश्चर मिश्रत अटकले लगने लगी, कौन आया, किसी को तो बुलाया नहीं ग दोली से गुलावी फर्दी साडी में लिप्टी एक आकरती उतरने लगी, शरीर के धाचे से दरवाजे पर बैठे बढ़का काका ने अपने खांदान का इकलोती को पहचान लिया, उनका कलेजा फटने को आया, काकी मुपर आचल कसकर बांधे बेटी को दोली से उतार पिछले पंद्रे दिनों से आसो में डूबे घर, परिवार के जैसे आसो चुप गए, स्वयम फुआं हस्ते हस्ते सबसे गले मिल रही थी, कोई रोता कैसे, तबसे लेकर आज तक कोई उनके सामने उनके फूटे भागे की खाते नहीं रोया, उनकी मा भी नहीं, बुआ की आँख बचाकर जो जितना बिलख ले, उनकी शादी के बाद ही चार भाईयों के बेटों पोतों से भरा परिवार चार चुनों में पठकिया था, अब भी बुआ के लिए चारों एक ही थे, उनकी इच्छा जब जहां खाने सोने की हो, वहीं खाती सोती, कोई रोक नहीं, का वेश को भी प्रेम में बना देती, और उनकी हां में हां मिलाती औरतें भुल जाती कि शीशा बुआ का ब्याह भी कभी हुआ था, वही कुआरेपन से भरी चंचलता, चपलता, अलहरवारतालाप, कानों में लटकते लंबे करण फूल, गले में सोने की हसली, कलाईयों पर च विकार नहीं किया, तो थोपने की हिम्मत किसमे होती, फूआ की कोख में पल रही, पती की निशानी की बाद जब आगन की स्तिरों के बीच फैली, तो सबकी सब भगवान से प्राथना कर उठी, भगवान इस अभागिन को एक लड़का दे देना, जीवन का सहरा हो जाएगा शीशा फूआ की गोद, जब एक नवजात कन्या ने भर दी, तो उनके चेरे पर शिकन तक नहीं आई, नाना नानियों के दुलार में पल रही बच्ची के अस्तितों को बुआ ने निर्विकार भाव से लिया, दो वर्ष की पुत्री को उसके दादा दादी के घर ले जाने मेके जाना हो जाएं, जब आना चाहती हो स्वागत करते, सुस्राल भी चार भाईयों का परिवार था, एक स्वर से सब के सब फुआ का समान करते, फुआ ने अपने मेके की गौरव गाथा, सुना सुना कर, देवरों को मोह रखा था, तीनों देवर, जी हुजूरी के लिए सजग भी, ससुर से कहकर उन्होंने जमीन के बटवाने में अपना हिस्सा निकल वा लिया था, उनकी खेती भी देवर लोगी करवाते, उनके देवरों की जमीन भले कभी किसी कारण पढ़ती रह जाए, फुआ के जमीन पढ़ती रहे तो देवरों की खैर नहीं, दिन बीट बेटिया डाले बैठी फुआ, बेटी दमात को देने के लिए सामगरियों की फरमाईश करती रही, सबके सब देवर देवरानिया एक पाउं पर खड़े हुकम बजाते रहे, बेटी विदा करते हुए फुआ, आम लोगों की अपेक्षा कम ही रोई थी, अब तो साल में उन चांदी से लेकर हींग हल्दी तक की खरीदारी करना यही सब बुआ के दिन चर्या थी, अन्तिम बार फुआ मेरी भती जी की शादी में आई, आते ही पुरे परिवेश पर चागई, महिलाओं के विवार की बाते ही क्यों, पुरुष भी रस्म अदाईगी में फुआ से रा पढ़ा गई, बेटी की शादी में पैसे की किम्मी पड़े, तो संकोष नहीं करना बबुआ, तेरी बुआ भी जिन्दा है, भाया की आखें गीली हुआ है, मेरे किसी भाई ने दूर से ही फुआ को छेड़ा, फुआ के घर अन नहीं है, तभी तो भोज खाने आ गई है, फ कौन कौन तीड़त गई, देवर की किस बेटी की शादी में कितनी मदद की, मेके में आहिजित विमिन अवसरों पे कितना खर्च किया, सारा जमा खर्च सुनाती गी, किसी ने फिर छेड़ा, लेकिन फुआ के देवर तो पूछते नहीं, फुआ ससराल में मेके वालों की शि उत्पन जिन्हें देखने लगे थे, मैंने कहा, फुआ अब आप ठकी लग रही हैं, ना बेटा ठके मेरा तुश्मन, अभी पश्पत नाच से आई हूँ, अगले महीने रामेशरम जा रही हूँ, फुआ क्या बुढ़ा, क्या जवान, बच्चों तक को सुनती और अपनी स नाती रही, उसे बाते कड़ते हुए एक एक इस्तरी पुरुष अपने विवारिक जीवन की कटनाईया भूल गया, किसी की बेटी की शादी, बेटे की नौकरी, पती की बीमारी, घर, जमीन, जायदात के बटवारे जैसे रोज मर्दा के विक्तिकत जंजटों को फुआ का साने दे मातर सहला जाता, फुआ के सामने भला पती, पुत्र, नाती, पोते वाली इस्तरी क्यों रोए, फुआ कभी नहीं रोई, कभी किसी के आगे हाथ नी पसा रहा, सब को दिया, मा, भाई, भतीजे, अरोस-पडोस को देती रही, पैसा, कोडी, अनाज, वस्तर, और इस जट-पड विदा करो, कुछ मिठाई हो तो बांदो, मैंने मजा किया, बुआ बड़ी लो भी हो, भावी से बिना मिठाई लिये नहीं जाओगी, तुमारे घर में कोई खाने वाला भी तो नहीं, जवान से बात छिटक कर कहीं मेरे दिल में ही जुग गई, मैं जब तक अफ स्टेंड से कुछ मिठाई बताशा खरीद लेती हूँ, पहुंचते बच्चे सब दौर पढ़ते हैं, सब को माड़ती थी हूँ, मैंने फिर पूछा, बुआ आपके हिस्से की जविन आपकी नाम है ना, फुआ की वेवारिक बुद्धी बोल पड़ी, और क्या, अपनी जि जो देना था, हाथ उठा कर बहुत दिया, जमीन तो देवरों के नाम कर जाओंगी, उन लोगोंने मेरी बहुत सेवा की है, अपने पती बेटों से भी बढ़कर, कभी तुमारे फुपागी कमी महसूस नहीं होने थी, मैं उनके प्रती बेनसाफी नहीं बरत सकती, आकर उप वाली बुआ को मरना कबूल नहीं, मर मरकर जीना भी नहीं, निश्चाई उनका जीवन्त व्यक्तित, जीवन से हार मानने के ख्षणों में इस्तरी पुरुशों के लिए अमरत की बून बनता रहेगा, राधा को भी वो बून मिल गई थी, राधा ने अपने आसू कोंच लि मुझे अपने कानों पर ही विश्वास नहीं, उनके रहते परिवार का बंधन विखडने लगा, उनका शरीर गिर गिर गया था, शरीर के दो प्रमो की अंतरों, आख और कान के सारे उनने सब दिक सुन रहा था, सब भाई यहां तक की उनकी बेटी भी पुआ के अंतिकाल से पहले जमीन अपने नाम कराने की आपधापी में लग गई, जिसने सबकी सेवा की, उसकी सेवा में कोई तत्पर नहीं, फुआ का कंट स्वर अवरुद हो गया था, इसलिए जब उनकी बेटी जमीन का कागज बनवा कर, उनका अंगुठा स्याही में लगाने लगी, तो उनकी पुकार सुन ही ली यमदेवताने, फुआ चली गई उपर वाले को जवाब देने, नीचे वालों को उनके जाते ही छूट मिल गई, उनके परत्यक्त चोले को पकड़ कर रोने चिलनाने, फुआ की संजोई संपत्य का बंदर माट करने की, अभी आप सुन रहे थे, की लिखी हुई कहानी शीशा फुआ, आशा है कहानी आपको ज़रूर पसंद आई होगी, कल फिर मिलेंगे, आपका समय मंगल मैं हो